प्रणाम जी, राम राम, सत्य सनातन धर्म की जय। इस समय जो बड़ी चर्चा का विषय बना हुआ है वो बना हुआ है टोल प्लाजा। और टोल प्लाजा को लेकर आज जनता जो है उनकी नज़र जो है एलजी साहब के ऊपर है कि एलजी साहब कब टोल प्लाजा के ऊपर जो है बात करेंगे। एलजी साहब का एक बड़ा बयान आया है और एलजी साहब ने नेशनल हाईवे अथॉरिटी से बात की है और ये कहा है कि इस समय जब सड़क मौजूदा समय पर नहीं है, क्योंकि सड़क पूरी की पूरी बैठी हुई है, तरना ब्रिज, जिसकी वजह से कठुए तक जाने के लिए लोगों को डेढ़ दो घंटा लग रहा है और आप सबके सामने सिचुएशन है, तो फिलहाल टेम्परेरी इसे जो है सस्पेंड किया जाए। वैसे तो ये इलीगल है, जिसके बारे में नितिन गडकरी जी ने दो हज़ार बाईस में भी ये बात कही थी कि ये जो टोल प्लाजाज हैं ये ये जो इलीगल होंगे उनको हटा दिया जाएगा। एलजी साहब का भी बयान आया है। मेरे साथ आज बात करने के लिए रविंदर रैना जी हैं, क्योंकि काफ़ी नज़रें हैं इस समय कि बीजेपी इसके ऊपर कोई बड़ा बयान क्यों नहीं दे रही। हालांकि कल इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी दी बीजेपी ने, लेकिन रविंदर रैना जी JK media पर इस समय लाइव हैं। आप लोग कमेंट सेक्शन में भी अपनी बात रख सकते हैं, बाकी बातचीत हम रैना साहब से करेंगे। रैना जी, एलजी साहब ने बात की है इन टोल प्लाजा को लेकर और आप कल मिलने भी गए थे एलजी साहब से, क्या आपकी बातचीत हुई? और जो पब्लिक का इस समय जेन्युइन एक रीज़न है, और अगर आप जनता की बात करते हैं, आप हमेशा कहते हैं मैं जनता के साथ हूं, तो अगर आप जनता के साथ हैं तो ये जेन्युइन रीज़न नहीं है जो टोल इस समय बंद होना चाहिए।
यहां तक बात है सरोर के टोल प्लाजा की, तो आपको याद होगा शुरुआत का वो दौर जब यहां लगाया गया था और उस वक़्त चूंकि सड़क निर्माणाधीन थी, कंप्लीट नहीं हो पाई थी, उस वक़्त भी भारतीय जनता पार्टी ने वहां हमारे कार्यकर्ताओं ने सरोर में टोल प्लाजा लगने नहीं दिया था। लेकिन जब सड़क कंप्लीट हो गई, नेशनल हाईवे कंप्लीट हो गया और उसके बाद उसको वहां लगाया गया और उसके बाद वहां लंबी कतारें जाम की लगती थी, गाड़ियों की आवाजाही में उस टोल प्लाजा में बड़ी दिक्कत आती थी, तो उस वक्त भी हमने इसका विरोध किया था। चूंकि आप सिक्स लेन एक्सप्रेस हाईवेज का निर्माण चल रहा है और जब सिक्स लेन हाईवे का निर्माण चल रहा है और उसके चलते ये सारा जो रोड नेशनल हाईवे का स्ट्रेच यहाँ जो कुंजवानी से लेके सांबा तक और उसके आगे चूंकि ब्रिज जो है वो हाईवे के ऊपर क्षतिग्रस्त हुआ है, तो इसमें काफी दिक्कत परेशानी आ रही है। और जब सड़क का निर्माण कार्य एक्सप्रेस हाईवे का चल रहा है, एक तो उसकी वजह से जाम लग रहा है। जब निर्माण कार्य कंस्ट्रक्शन हो रही हो तो वहां मशीनरी होगी, तो स्वाभाविक रूप से जो गाड़ियां हाईवे के ऊपर चलेंगी वहां जाम होगा। एक जाम कंस्ट्रक्शन की वजह से और दूसरा फिर टोल प्लाजा के कारण जाम। और इसको लेके आम जनमानस में, लोगों में, खासकर वो लोग जो हर रोज कठुआ सांबा से जम्मू आते हैं या जम्मू से सांबा कठुआ की ओर जाते हैं, या फिर जो लोग बाहर की स्टेट से Jammu Kashmir आते हैं या यहां से बाहर जाते हैं, उन लोगों को काफी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। जिसके चलते भारतीय जनता पार्टी ने माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर श्रीमान मनोज सिन्हा साहब से बात की है। कल बीजेपी का एक बड़ा डेलीगेशन राजभवन जम्मू में लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से मुलाकात करके ये सब विषय हमने लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के सामने रखे। मेरी अलग से भी माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से इस विषय पर बात हुई और उन्होंने मुझे कहा था कि वो chairman National Highway Authority of India से बात करेंगे और उन्हें इस बात से अवगत करवाएंगे कि इस वक्त सड़क की हालत ठीक नहीं है और जब तक एक्सप्रेस हाईवे का कार्य निर्माण पूरा हो जाता तब तक यहां टोल को सस्पेंड कर दिया जाए। और जैसा कि आपने ये न्यूज ब्रेक की है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का एक बयान अभी-अभी आया है कि उन्होंने chairman National Highway Authority of India से बात की है और National Highway Authority of India के चेयरमैन उन्होंने कहा है कि वो एक टीम यहां इस सारी सिचुएशन का जायजा लेने के लिए एक दो दिन में वो भेजेंगे। और मुझे लगता है कि जब वो टीम यहां खुद आएगी और खुद यहां देखेगी कि जो रूल्स हैं National Highway Authority of India के, उनका ही वायलेशन हो रहा है। चार मिनट से ज्यादा गाड़ी टोल प्लाजा पर खड़ी नहीं होनी चाहिए, ये National Highway Authority of India का नियम है।
और वहां तो आधा आधा घंटा जाम लग रहे हैं।
एक ना रैना साहब, जो ये आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया है, इसके साथ साथ एक और चीज़ है, कठुआ से सरोर और सरोर से बन टोल प्लाजा, बन टोल प्लाजा और सरोर के बीच में सिर्फ 30 किलोमीटर का डिस्टेंस है और ये ऑन रिकॉर्ड पार्लियामेंट में नितिन जी ने कहा है कि 60 या 65 किलोमीटर की बीच में अगर कोई टोल प्लाजा होगा तो वो इलीगल होगा। इस हिसाब से ये सरोर वाला टोल प्लाजा ऑलरेडी इलीगल है, तो आप क्या इसे टेम्परेरी सस्पेंड की बात करते हैं कि परमानेंट इसको हटा देना चाहिए?
देखिए, आपको याद होगा आशीष जी, उस दिन भी आप लोगों ने खूब सवाल किए थे जिस दिन इसका निर्माण हो रहा था, आपने बड़े सवाल खड़े किए थे और हमने भी इसका खूब विरोध किया था, प्रखर विरोध इसका पहले दिन से ही हमने किया।
हम्म,
चूंकि नियम यह भी है कि एक टोल से दूसरे टोल की दूरी मिनिमम 60 किलोमीटर तक होनी चाहिए और ऐसे पत्र इस सारे टोल को हटाने के लिए मैंने केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी साहब को लिखे भी थे।
पैंसठ
और जैसा आपने कहा कि फिर उनका बयान भी आया था कि जो इलीगल हैं वो हटा दिए जाएंगे। और मुझे लगता है कि नियम, कानून, कायदे इन लेटर इन स्पिरिट अगर इंप्लीमेंट होगा तो ये हट जाएगा। वैसे भी गडकरी साहब ने कहा है कि पूरे देश से टोल प्लाजाज वो हाईवे से खत्म करने वाले हैं। एक मैकेनिज्म वो डेवलप कर रहे हैं कि ताकि टोल प्लाजाज की जरूरत ही ना पड़े।
एक ना अभी
लेकिन जब टोल प्लाजाज का ये रूल है 60 किलोमीटर वाला और दूसरा 4 मिनट से ज्यादा गाड़ी खड़ी नहीं होनी चाहिए, तो उन्हीं रूल्स का अगर वायलेशन नेशनल हाईवे अथॉरिटी करेगी तो मुझे लगता है कि national highway authority of India जो है उसके खिलाफ फिर लोगों का गुस्सा फूटा है और national highway authority of India को जवाब देना पड़ेगा। जो उन्होंने रूल्स नॉर्म्स बनाए हैं उन्हीं का वो वायलेशन कैसे कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने chairman national highway authority of India उनसे बात की है और उन्होंने एग्री किया है कि उनकी टीम यहां आएगी, उसके बाद यकीनन जब वो यहां आएंगे वो फैसला लेंगे, देखेंगे यहां की इस समय की जो कंस्ट्रक्शन के कारण, चूंकि 6 लेन बनेगा और लोगों को फायदा होगा। नितिन गडकरी साहब ने जो डेवलपमेंट के काम किए हैं गजब के काम किए हैं, लेकिन चूंकि कंस्ट्रक्शन काम चल रहा है और उसके चलते लोगों को दिक्कत आ रही है, इसलिए इस वक्त इमीडिएटली इसको बंद किया जाना चाहिए।
एक, एक, एक और
कभी भी इससे पहले यहाँ के लोगों ने कभी इस बात की कोई ऐसे सवाल खड़े नहीं किए जो आज हो रहे हैं।
आप, आप पब्लिक के साथ हैं इस, इस मुद्दे पर
हमेशा मैं पहले भी पब्लिक के साथ था, आज भी हूं, हमेशा रहूंगा।
रविंद्र जी। एक, एक और इसमें ना बड़ा इंपॉर्टेंट, अभी दो दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, गौरव गुप्ता जी ने की है, जो पूर्व सेक्रेटरी जनरल रह चुके हैं चैम्बर में। उन्होंने एक कागज़ दिखाया और वो कागज़ ये कहता है कि जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट है वो इतनी पावर रखता है और ज़िला के जो डीसी साहब हैं वो ये पावर रखते हैं कि अगर नेचुरल कैलामिटी से कुछ नुकसान होता है सड़क पर तो वो अपनी पावर का इस्तेमाल करके टोल उसी समय सस्पेंड कर सकते हैं, जो सोलन हिमाचल प्रदेश में हुआ। लेकिन क्या यहाँ पर जो डीसी साहब है सांबा के, क्या वो इस चीज़ को मतलब या तो कोई प्रेशर है कि वो हटा मतलब सस्पेंड नहीं कर रहे, अगर डिज़ास्टर मैनेजमेंट के एक्ट के तहत वो खुद से वो पावर इस्तेमाल करें तो उसी समय हो सकता है सस्पेंड, जैसा हिमाचल प्रदेश में।
यहां तक मुझे जानकारी है, जो सांबा के डिप्टी कमिश्नर हैं श्री अभिषेक जी, उन्होंने और वहां के जो एसएसपी पुलिस श्रीमान बेनामतोष साहब, इन्होंने National Highway Authority of India के यहाँ के जो अधिकारी हैं Jammu Kashmir में, उनको कॉल किया था और एक रिपोर्ट बना के उन्होंने हायर अथॉरिटीज को लिखी है। वो मुझे जानकारी लगी है कि उन्होंने भी इस बात को रेकमेंड किया है कि इस वक्त चूंकि कंस्ट्रक्शन के चलते और नेचुरल कैलामिटी जो पीछे बाढ़ आ गई थी उसके चलते इसी हाईवे पर सांबा से कठुआ के बीच में जो ब्रिज है उसको जो नुकसान पहुंचा है, उसके बाद इस सड़क की जो हालत ठीक नहीं है, बहुत जाम लग रहा है, इसके चलते इस टोल को फिलहाल सस्पेंड कर दिया जाए। ये डीसी सांबा ने भी लिखा है, इसकी मुझे जानकारी मिली है। कभी आप उनके पास जाके उनका इंटरव्यू करके सारी और ज्यादा डिटेल हासिल कर सकते हैं। लेकिन कुल मिला के इस वक्त चूंकि कंस्ट्रक्शन के कारण जो एक्सप्रेस हाईवे सिक्स लेन बन रहा है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है। कटरा से दिल्ली तक आप छह घंटे में पहुंचेंगे। यहां से श्रीनगर के बीच में रास्ते देखो, गांव-गांव में सड़कें। नितिन गडकरी साहब के डिपार्टमेंट ने गजब का काम किया है, लाजवाब। लेकिन चूंकि इस समय सड़क में निर्माण कार्य चलने से
वो बिल्कुल
वहां की हालत बड़ी खस्ता है, सड़क उखड़ी है, दिक्कत है, जो सफर एक घंटे में हो रहा है वो तीन घंटे में हो रहा है।
क्या क्या रविंद्र जी,
इसलिए इस पर, इस टोल को लेकर जो है वो National Highway Authority of India के चेयरमैन को फैसला लेना चाहिए। सड़कें लोगों के लिए हैं, लोगों की भलाई के लिए हैं, लोगों की बेहतरी के लिए हैं। और हमारे लोगों ने जब से यहां टोल लगा है, टोल दिया है, लेकिन चूंकि अब वहां प्रॉब्लम आई है, इसलिए।
सर टोल भी दिया है और टोल भी दिया और बिजली के किराए भी दिए हैं। जब महाराजा साहब की छुट्टी लेनी थी तब भी आप जो प्रदर्शन हो रहे थे आप उनके साथ बैठे जाकर और छुट्टी चलो मिली। अब युवा राजपूत सभा और कुछ और सभाएं मिलकर जो है इसके ऊपर एक बड़ा एजिटेशन लॉन्च कर चुकी हैं और उन्होंने कल तक का समय दिया है। अगर एलजी साहब का आज बयान आया है या आप लोग मिलने गए हैं, क्या युवा राजपूत सभा को ही हर बार आगे आना पड़ेगा या फिर खुद से भी इस तरह के जब चीज़ें होती हैं तो, या फिर युवा राजपूत सभा से इस समय मतलब इतना कि उनको आगे आना पड़ता है तभी सब मसले हल होंगे?
देखिए देखिए नहीं नहीं, सब हमारे हैं, कोई पराया नहीं है।
क्योंकि आप कहते हैं वो भी आपके ही लोग हैं सभी,
अगर कोई सामाजिक धार्मिक संस्था कोई विषय लेके कुछ काम करती है तो अच्छी बात है, उसमें क्या बुराई है? उसमें कोई बुराई नहीं है।
आप सपोर्ट करते हो ना?
देखिए, मैं तो आपके सामने ही तो बोल रहा, यही बात तो कल मैंने लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से बोली। हमारा एक पूरा डेलीगेशन गया था और हमने लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब को ये कहा, चूंकि आम लोगों को दिक्कत है, आम लोगों को परेशानी है, जो सरकारी मुलाजिम कठुआ, सांबा, हीरानगर से जम्मू आते हैं या जो जम्मू से सांबा, कठुआ, हीरानगर की ओर जाते हैं, या जो यहाँ श्री अमरनाथ जी की यात्रा, श्री बूढ़ा अमरनाथ जी की यात्रा, माता वैष्णो देवी जी की यात्रा या शाहदरा शरीफ की यात्रा में या कश्मीर घाटी में जो है वो आते हैं पर्यटक टूरिस्ट के नाते से, उन लोगों को जब यहां दिक्कत आएगी तो लोगों को दिक्कत आ रही है ना। जब लोगों को दिक्कत आएगी, आम लोगों को परेशानी होगी, तो फिर ह्यू एंड क्राई तो मचती है।
अगर कल तक टोल सस्पेंड नहीं होता तो आप
और नहीं, मैं मैं मैं, मैं एक मिनट, तो इसीलिए मुझे यकीन है, आपने देखा होगा हमारे वहां के जो लीडर्स हैं, सुरजीत सिंह सलाथिया साहब हों, चंद्र प्रकाश गंगा जी हों, डॉक्टर डॉक्टर देवेंद्र बनियाल साहब हों,
उनको तो गंगा जी को तो इसलिए भी जानते हैं, पहले उन्होंने ही वहां पर टोल लगने नहीं दिया था, लेकिन अब लग गया जब से सरकार में है।
नहीं, टोल उस वक्त लगाया जा रहा था जब अभी नेशनल हाईवे उस वक्त भी कंप्लीट नहीं हुआ था, तो पहले लगा दिया गया था और उखाड़ दिया गया था।
लेकिन तब तब ऑपोजिशन में थे ना, अब सरकार में है तो अब उखाड़ नहीं पा रहे।
नहीं नहीं, तो सरकारी तंत्र का सदुपयोग करके लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का सहयोग लेके National Highway Authority of India के चेयरमैन को बोलकर अगर ये इमीडिएटली सस्पेंड हो जाता है आराम से तो अच्छी बात है।
अगर सस्पेंड नहीं होता कल तक और जो एक ऐलान किया हुआ कि वहां जाकर टेंट लगाकर बैठेंगे, पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे, तो वो भी एक स्थिति बन सकती है।
मुझे लगता है नहीं, मुझे लगता है
वो स्थिति बनने से पहले क्या सस्पेंड?
मुझे लगता है कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने इनिशिएटिव लिया है, कल हम गए थे, मेरी उनसे अलग से भी मुलाकात हुई, भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा डेलीगेशन भी उनको मिला था।
हम्म।
उसके पहले भी हमने पत्र लिखे, उससे पहले भी दिल्ली में बात हुई, हमारे मेंबर पार्लियामेंट जुगल किशोर शर्मा साहब ने बात की, उन्होंने National Highway Authority of India को इस मामले में जो है पत्र भी लिखा है। मुझे लगता है कि जब वो खुद यहां मौके पर आ जाएंगे, कभी कभी ये होता है कि अपने ऑफिस में बैठ के किसी बात का मूल्यांकन करना, अपने ऑफिस के में बैठ के किसी के बारे में सोचना किसी इशू के ऊपर, और ग्राउंड के ऊपर जाके रियलिटीज खुद आंखों से देखने के बाद निर्णय करना, दोनों में फर्क होता है। जब आदमी ग्राउंड में किसी प्रोजेक्ट के ऊपर आके खुद आंखों से रियलिटी देखता है तो उसको वहां की हकीकत समझ आती है।
सब
मुझे लगता है कि National Highway Authority of India lieutenant governor साहब को हमने कहा, क्योंकि Jammu Kashmir के आज की डेट में सबसे जो यहाँ के कर्ता धर्ता हैं वो लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं, और उनके द्वारा National Highway Authority of India को जब हमने कहलवाया है और National Highway Authority of India ने कहा है कि वो अपनी टीम भेज रहे हैं, तो मुझे यकीन है वो इस पर फैसला लेंगे और यकीनन ये एक्सप्रेस हाईवे जब तक पूरा होता इसको सस्पेंड कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ जो विषय आपने कहा है, जिसका जिक्र गडकरी साहब ने भी किया था, हम मिले थे गडकरी साहब से और ये जिक्र सबसे पहले मैंने ही किया था कि बन टोल प्लाजा से लेके यहाँ का डिस्टेंस ये हमने निकाली थी, इसकी पूरी फाइल आज भी मेरे पास है।
अगर डिस्टेंस
और उन्होंने कहा था कि इलीगल्स और जो नॉर्म्स का वायलेशन अगर कहीं होता होगा उसको हम हटाएंगे।
अगर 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 कल सस्पेंड नहीं होता और कल प्रदर्शन जारी हो जाता है तो आप भी वहां पर जाएंगे इस बात को लेकर कि भाई टोल सस्पेंड होना चाहिए, क्योंकि आप पब्लिक के नेता हैं, तो क्योंकि आप जाएंगे
देखो, देखिए मेरी बात सुनिए आशीष जी, यहां किसी को कोई अपना पर्सनल इंटरेस्ट तो है नहीं है।
नहीं, अगर आप पब्लिक के साथ हैं तो क्या आप वहां जाएंगे पब्लिक के?
मैं मैं आपको, ये कोई पॉलिटिक्स का इशू नहीं है, ये कोई राजनीति का मामला नहीं है, आम लोगों से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण विषय है। कहीं किसी को भी कोई दिक्कत आ रही है, उसके विषय में लोगों ने, समाज ने मिलके एक कंसर्न उठाया है।
लोग,
तो यहां लोगों का मामला होगा और उसी बात को लेकर तो हमने एलजी साहब से बात की है।
आपने कहा ये सारे लोग आपके अपने हैं, तो ये युवा, युवा राजपूत सभा थोड़ा सा नाराज़ भी हैं आपसे, कुछ आप मैसेज देंगे?
नहीं,
क्योंकि आप पहले भी थोड़े से नाराज़ हुए थे छुट्टी के मामले में, फिर आप उनके साथ गए तो नाराज़गी दूर, अभी भी थोड़े नाराज़ हैं, क्या नाराज़गी कैसे?
नहीं, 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 देखो मेरी बात सुनो, कोई किसी से नाराज नहीं है। और नाराज भी व्यक्ति कहां होता है? यहां हक और दावा होता है। आप अपने परिवार में अपने पिताजी से कभी कुछ ऊंची आवाज में या कुछ विषय होगा बोलेंगे तो हक और दावे से बोलते हैं ना।
आप, आपका ही, आपका ही मेरे साथ एक वार्तालाप था और उसमें आपने कहा था कि पुट्टी ओड़ गए, अगर नहीं ये मन्ने तो अस आपे चल गए पुट्टन। ते अज युवा राजपूत सभा आखा दे कि अस भी पुट्टी ओड़ गए, क्या तुस उंदा हिस्सा हो पुट्टन?
देखो, मैंने कहा मैं समाज के हर उस व्यक्ति के साथ खड़ा हूं, यहां इंसाफ की आवाज बुलंद की जाती है, यहां हक इंसाफ जस्टिस की बात होगी, वहां रविंदर रैना आपको हमेशा पहले भी नजर आया है, हमेशा नजर आएगा।
ये जड़ा टोल प्लाजा जेसीबी यहाँ भी खड़े, अगर उखाड़ने की बात आई तो साथ होंगे आप।
मुझे लगता है कि जिस प्रकार लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने कल हमसे डिस्कशन की है और उन्होंने डिस्कशन चर्चा के बाद National Highway Authority of India के चेयरमैन के साथ बात की है, यकीनन यकीन देखिए लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर हैं, कोई ना कोई फैसला National Highway Authority of India को लेना पड़ेगा।
तो पता क्या, आपकी बात सही है, लेकिन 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 डिस्कशनों के बाद भी प्रॉपर्टी टैक्स लग जाता है, डिस्कशनों के बाद भी प्रीपेड मीटर लग जाते हैं, ये बड़ा ना फिर ये डिस्कशंस का, अगर आप पब्लिक के नेता हैं तो फिर आपको वो चीज़ तो ना
प्रीपेड मीटर्स में एक विषय, मैं मैं एक इशू आपके साथ, प्रीपेड मीटर्स, हाँ जी मैं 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 बताता हूं आपको। प्रीपेड मीटर्स का मामला भी लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के साथ जो भारतीय जनता पार्टी के डेलीगेशंस की मीटिंग में आया है, हमने स्पष्ट रूप से माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब को कहा है कि मीटर्स पहले भी लोगों के घरों में थे। मुझे याद है हम छोटे छोटे थे, आज से 30-35 वर्ष पहले हमारे घर में तब भी मीटर था, रीडिंग आती थी, लाइनमैन आते थे बिजली विभाग के और महीने के बाद मीटर रीडिंग करके कितना यूनिट्स बिजली लगी उसके हिसाब से वो बिल काटते थे, हो जाता था।
थे
लोगों ने हमेशा मीटर्स लगाए और उन्होंने महीने की पेमेंट दी।
बिल दिए,
बात मीटर लगाने की नहीं है, बात जो मीटर में गड़बड़ियां हैं उसकी है। एक एक यहां नारायणिया मोहल्ले में
तो अब ये गड़बड़ वाले मीटर तो नहीं लगने चाहिए ना। इकहत्तर लाख रुपए बिल आया घर का,
एक ऑटो का ड्राइवर का मामला सामने आया, इकहत्तर लाख रुपए का उसका बिजली का बिल। कौन सा मीटर है भाई? ये कोई स्पीडोमीटर है जो कोई ओलंपिक की रेस लगी हुई है क्या?
इकहत्तर लाख उसका कैसे आ गया? पंचतीर्थी में एक परिवार मुझे मिला, उन्होंने पिछले चार महीने का बिल मुझे दिखाया, एक महीने में बाईस सौ, एक में पच्चीस सौ, एक में सत्ताईस सौ और चौथे महीने का बारह हजार, वो कैसे आ गया?
लेकिन ये
तो मैंने बिजली विभाग से बात की। कल जब हमारी लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के सामने ये सारी बात हुई, मैं आपके JK media के माध्यम से जनता के सामने वो बात रख रखता हूं। लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब को हमने ये सारी चीज बताई है कि मीटर लगाने से किसी को परहेज या दिक्कत नहीं है, लेकिन जो मीटर्स में बिजली की रीडिंग्स की गड़बड़ी है उससे लोगों को जबरदस्त गुस्सा है। तो गवर्नर साहब ने एक फैसला लिया है जो मैं आपके चैनल के माध्यम से सबके सामने रखना चाहता हूं।
लेकिन अगर
गवर्नर साहब ने कहा है, एक तो प्रीपेड मीटर्स नहीं लगेंगे, ये एलजी साहब ने हमें यकीन दिलाया।
अभी अभी रिटर्न में नहीं आया ये, ये वर्बल है, ये वर्बल है अभी,
चलो कल जो मैं ठीक कहते हो वर्बल है, लेकिन हमारे हमारे से बड़
क्योंकि ऐसा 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 एक वर्बल जो बिजली के डेली वेजर्स हैं उनके लिए भी था, लेकिन वो परमानेंट ही नहीं हुए।
चलिए मेरी बात सुनिए ना, मैं उन्होंने हमसे बात की है, हमने एक विषय उनके समकक्ष रखा है कि पावर सप्लाई जो बिजली है ये एसेंशियल सर्विसेज का हिस्सा है।
वर्बल पे हम क्या विश्वास करें?
जैसे हेल्थ फैसिलिटीज हैं, कहीं कोई एक्सीडेंट हो जाता है, कोई प्राइवेट हॉस्पिटल है या गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, उसके बाहर या आसपास कोई एक्सीडेंट हो जाता है और एक्सीडेंट में घायल व्यक्ति को उठा के जब हॉस्पिटल लिया जाएगा वो इलाज से मना नहीं कर सकते, चाहे प्राइवेट हॉस्पिटल हो या गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो। वो ये नहीं कह सकते कि इसके इतना खर्चा आएगा, इतना बिल आएगा। वहीं जो वाटर सप्लाई है, पीने का पानी है, एसेंशियल सर्विसेज है, और वहीं बिजली पावर सप्लाई भी एसेंशियल सर्विसेज का हिस्सा है और एसेंशियल सर्विसेज कभी भी प्रीपेड नहीं हो सकती है। प्री कंडीशंस एसेंशियल सर्विसेज में नहीं होती है, ये हमारा कानून कहता है। और इसीलिए प्रीपेड मीटर्स ये नहीं होंगे, ये एलजी साहब ने कहा है और मुझे विश्वास है कि एलजी साहब इस पर कोई फैसला ले लेंगे और इसका कोई वो नोटिफिकेशन ऑर्डर निकालेंगे।
वैसे
एक
वैसे अगर अभी ऑपोजिशन में होते आप लोगों ने तोड़ देने थे सारे मीटर, लेकिन कल
चलिए, अब एलजी साहब ने कहा है,
कल आपके नेता भी कह रहे थे कि ऑपोजिशन वाले कुछ नहीं करते हैं, तो मतलब ओपनली यही कहा जा रहा है कि ऑपोजिशन को कुछ करना चाहिए, जो सरकार में वो कुछ नहीं करेंगे।
नहीं नहीं देखिए सरकार वालों को भी जो जिम्मेवारी है, देखो हम तो अभी सरकार में, मुझे आप कहोगे कि यहाँ बीजेपी की सरकार है तो ऐसा तो है नहीं, सरकार का चीफ मिनिस्टर होता है, सरकार के मिनिस्टर्स होते हैं, सरकार फिर भी देखो चीफ मिनिस्टर्स, इलेक्टेड एमएलएज, मिनिस्टर्स, वो एक गवर्नमेंट होती है।
यूटी डायरेक्ट कंट्रोल में है।
लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट गवर्नर साहब एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस पर होते हैं और मुझे लगता है एलजी साहब के नोटिस में एज ए पॉलिटिकल पार्टी हमने अपना विषय रखा है और एलजी साहब ने कहा है कि प्रीपेड मीटर्स जो हैं वो नहीं लगेंगे, उन्होंने इसका नोटिस लिया है और मुझे लगता है कि जिसका जिक्र आपने किया है कि इन रिटर्न उसका ऑर्डर आ जाएगा, मैं उम्मीद करता हूं वो ऑर्डर भी आएगा और यहां प्रीपेड मीटर्स नहीं लगेंगे। और दूसरा, एलजी साहब को हमने ये भी बताया कि बात मीटर लगाने की नहीं है, मीटर की रीडिंग्स में जो गड़बड़ी है वो है। तो एलजी साहब ने ये कहा है हर एक मीटर की टेस्टिंग होगी, प्रॉपर टेस्टिंग के बाद मीटर इंस्टॉल किए जाएंगे। और मुझे ये जानकारी लग रही है कि टेस्टिंग की प्रक्रिया शुरू हुई है और घर के जो ऑनर्स हैं उनको साथ लेके।
वैसे रविंद्र जी, आप और मैं तो यहीं के हैं, Jammu Kashmir के, जो बाहर से हैं उनको शायद नहीं पता होगा। जो बिजली जनरेट हो रही है हमारे यहाँ पे इतने सारे प्रोजेक्ट्स हैं, हम बिजली खुद जनरेट कर रहे हैं और ऐसी स्टेट्स और यूटीज़ भी हैं जो खुद बिजली जनरेट नहीं कर रही हैं, वो भी दो दो सौ यूनिट जो हैं फ्री बिजली देते हैं और हम यहाँ पर जो है प्रीपेड मीटर्स की दौड़ में लगे हुए हैं। आपको नहीं लगता कि जहाँ पर बिजली खुद जनरेट की जाती है हम लोगों को थोड़ी तो सहूलत अपने अपने लोगों को देनी चाहिए?
नहीं, प्री प्रीपेड
आ, आप भी जानते हैं पूरी बेल्ट चिनाब वैली की खुद बिजली खुद जनरेट कर रही है, क्या हमें इसमें थोड़ी सहूलत नहीं मिलनी चाहिए लोगों को?
देखिए देखिए यहां तक
जहाँ बाहर वाले 200 यूनिट फ्री दे रहे हैं, पंजाब, दिल्ली, जो बिजली खुद से बनाते भी नहीं है और हम लोग खुद बना रहे हैं, फिर भी हमें बिजली।
मैं मैं बताता हूं ना आशीष जी, आज भी Jammu Kashmir 70% से ज्यादा जो हमारी पावर कंजम्पशन है वो हम बाहर से खरीदते हैं। जो नॉर्दर्न ग्रिड है वहां से हम बिजली खरीदते हैं। जितनी हमारी कंजम्पशन है उससे जो हमारी प्रोडक्शन है वो कम है। यहां स्कोप है, हमारा पर्वतीय क्षेत्र हमारा केंद्र शासित प्रदेश है, यहां अगर हम इन्वेस्ट करते तो बड़े बड़े हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बन सकते हैं, जैसे हिमाचल में, उत्तराखंड में, और जो प्राइवेट पार्टीज हैं उनको भी आउटसोर्स करते हैं, जैसे प्राइवेट स्कूल्स हैं, बड़े बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं। इसी प्रकार पावर जनरेशन्स में जैसे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स आप हिमाचल में, उत्तराखंड में चले जाएंगे तो पब्लिक प्राइवेट मोड में पीपीपी मोड में ये वहां सरकार अलो करती है। इस प्रकार की व्यवस्थाएं अगर यहाँ होती तो गांव-गांव में यहाँ पावर जनरेशन हो सकती है, उसका स्कोप है। और उसके लिए आप देख रहे हैं कि बड़े-बड़े अभी जो है तीन बड़े पावर प्रोजेक्ट्स जो हैं वो उनको मंजूरी दी गई है और उनका काम भी शुरू किया है और उनका काम चल रहा है। हमारी कोशिश है कि ये चीज़ें आगे बढ़ें, लेकिन यहाँ तक बात बिजली की है, हमारे लोगों ने जम्मू हो या कश्मीर हो, कश्मीर के अंदर भी आपने देखा होगा डाउनटाउन जैसे एरिया में, हब्बा कदल के, मैसूमा के एरिए में, ईदगाह के एरिए में स्मार्ट मीटर्स वहां लगे और वहां भी शुरू शुरू में लोगों ने कंप्लेंट्स की कि मीटर्स की रीडिंग ठीक नहीं है। किसी ने यह नहीं कहा कि हम बिजली इस्तेमाल करेंगे।
उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये हुआ कि उस पूरे एरिया की बिजली बंद कर दी चार चार दिन।
नहीं नहीं, देखो आशीष जी, आशीष जी,
सुनो ना, उसके बाद चार चार दिन बिजली बंद कर दी। वो बेचारों को लगवाने ही पड़े जो बेचारे प्रोटेस्ट कर रहे थे, कश्मीर के भी लोग।
नहीं नहीं, मैं कहता हूं वो लोग ये कह रहे थे, वो लोग क्या कह रहे थे सुनिए, नहीं नहीं, वहां यस रीडिंग ठीक हो।
और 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 कोई भी बिल देने से मना नहीं कर रहा, बस वो यही कह रहे हैं कि रीडिंग सही नहीं है,
हमारा कंसर्न दो मेन इश्यूज का है। पहला, स्मार्ट मीटर्स लगे, कोई परेशानी नहीं, रीडिंग ठीक होनी चाहिए, मीटर में गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए।
कोई कोई परेशानी नहीं,
और उसके साथ साथ स्मार्ट पावर सप्लाई भी तो होनी चाहिए।
जो मिलती नहीं
और स्मार्ट पावर सप्लाई क्या है कि 24 घंटे में से मिनिमम 20 घंटे पावर अवेलेबल होनी चाहिए। तो किसको दिक्कत है? लोग हंसी खुशी बुलाकर कहेंगे।
बिल लो।
लोगों को लोगों को अपने घरों में जनरेटर्स, जेनसेट्स, इन्वर्टर्स लगाने पड़ते हैं, क्योंकि जब बार बार कट्स आते हैं, जब आपकी स्मार्ट पावर सप्लाई होगी तो किसी को बिल का भुगतान करने में, किसी को बिल की पेमेंट करने में दिक्कत नहीं आएगी। ये चीजें सारी ठीक करनी पड़ेंगी।
बहुत अच्छी बात। बिल्कुल एक आखिरी, क्योंकि बड़ी लंबी वार्तालाप हो गई है, बिल्कुल एक आखिरी, आप हर बार जब भी बात करते हैं ये ज़रूर कहते हैं कि मैं लोगों के साथ हूँ, ठीक है, और आपके दफ्तर में भी माता रानी की तस्वीरें भी हैं, तो आप जो कहेंगे मतलब इनको हाजिर नाजिर समझ के कहेंगे। अगर ये प्रीपेड मीटर्स का इशू कम ख़त्म नहीं होता, लोग ऐसे ही परेशान रहते हैं, या Sarore Toll Plaza का इशू नहीं ख़त्म होता, आप सड़कों पे उतरेंगे?
देखिए मेरी बात सुनिए आशीष जी, मैं हमारा कंसर्न है ये दोनों चीजें, प्रीपेड मीटर्स जिसके लिए एलजी साहब ने कहा है
नहीं, सिंपल सी बात है, आप उतरेंगे लोगों के लिए?
अगर पूरी नहीं होती, आप, आप सड़कों पे उतरेंगे पब्लिक के लिए।
उन्होंने सुनिए, मेरी बात सुनिए ना, मैं कहता हूं उसके लिए लड़ाई लड़ेंगे ना, लड़ रहे हैं
लड़ेंगे, पब्लिक के लिए लड़ेंगे।
हमेशा पब्लिक, हम तो पब्लिक के आदमी हैं साहब, हमेशा पब्लिक के साथ रहे हैं, जनता के लिए, जनता के लिए लड़ते हैं।
Sarore Toll Plaza भी जाएंगे, Sarore Toll Plaza भी जाएंगे।
हमारा अपना कुछ नहीं है, जो कुछ है जनता का है। शास्त्र कहते हैं हर व्यक्ति के अंदर देशभक्ति का जज्बा होना चाहिए, जिसको हुब्बल वतनी और खिदमत खलक कहा गया, और शास्त्रों में कहा गया इदम राष्ट्राय इदम नमम, हमारा जो कुछ है देश का है, समाज का है।
इतने दिनों से ये इशू चल रहा था, आप लोग भी कल ही गए, कहीं इसीलिए तो नहीं युवा राजपूत सभा की, की से ड-, मतलब उन, उन्होंने जिस तरह से कहा तो डर गए तो सभी लोग गए, ऐसा तो नहीं कि युवा राजपूत सभा सामने आए।
नहीं, एलजी सभा आपने देखा होगा, नहीं नहीं, सब हमारे हैं। मैंने कहा कोई बाहर का कहा, सब हमारे अपने हैं। हमने लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के नोटिस में ये सारी चीजें लाई, चूंकि वो कल ही आए जम्मू में, उनका वो शेड्यूल चूंकि कश्मीर में वहाँ श्री अमरनाथ जी की यात्रा और ये जश्न आज़ादी का पंद्रह अगस्त का कार्यक्रम, तिरंगा यात्राएं वो थी, और वो कश्मीर में थे और वो कल ही यहाँ आए। और जैसे ही वो आए भारतीय जनता पार्टी में हमने उनसे समय लिया और हम गए। हमारा, हमारे पार्टी के सात बड़े सीनियर लीडर्स उनसे मिले। स्वयं शाम को मैं उनसे लगभग डेढ़ घंटा अलग से उनसे इन महत्वपूर्ण विषयों पर हमारी बात हुई। और मुझे लगता है जिस संजीदगी के साथ सारी बातचीत हुई है और जिस तरीके से उन्होंने इनिशिएटिव लिया है, ये प्रीपेड मीटर्स, ये भी इसका कंसर्न्स भी हल होगा।
आप
और जैसे उन्होंने आज खुद बयान दे दिया है कि National Highway Authority of India के चेयरमैन, उनसे उनकी बात हुई है और यकीनन उनकी टीम आएगी और फैसला लेगी और वो खुद देखेंगे यहां और इसका, इस पर कोई ना कोई वो फैसला ले लेंगे।
अगर नहीं हुआ तो जैसे ऑपोजिशन में करते थे वैसे करेंगे आप लोग?
हम तो हमेशा जनता के साथ हैं।
पक्का जेसीबी लेके जाएंगे टोल प्लाजा?
चलिए, मुझे लगता है कि जैसे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने बात कही है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर हैं। Jammu Kashmir की हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर आज श्रीमान मनोज सिन्हा साहब हैं और जिस तरीके से उन्होंने National Highway Authority of India के चेयरमैन से बात की है, यकीनन इसका notice National Highway Authority of India लेगी और इस पर अच्छा फैसला
एक बार बोल ही दो ना, अगर नहीं माने तो पुट्टी ओढ़ गए।
आएगा। चलिए चलिए, वो सड़क पहले ही पुट <laughs> चलिए ठीक है, थैंक यू।
नहीं, पुट्टी ओढ़ गए। अच्छा प्रधान साहब, आप प्रधान हैं बीजेपी यूनिट के Jammu Kashmir के, ऐसे डिसीजन होते हैं आपकी, आपकी पार्टी की भी बड़ी छवि खराब होती है, लोग, लोग आ जाके बीजेपी को ही ना।
नहीं नहीं देखो, मैं, मैंने आपको नहीं नहीं, बीजेपी कैसे, बीजेपी, बीजेपी तब जिम्मेवार हो जब बीजेपी का चीफ मिनिस्टर हो, बीजेपी का मिनिस्टर हो और बीजेपी के चीफ मिनिस्टर से कोई ऑर्डर लागू हो। बीजेपी तो इसके विरोध में आती है।
हम्म।
बीजेपी जहां कोई फैसला आपको लगा कि ये दिक्कत है।
हम्म।
बीजेपी तो जनता के साथ खड़ी होती है। आपने देखा नहीं, यहाँ जब डेली वेजर्स प्रोटेस्ट करते थे तो मैं उनके बीच में जाता हूं। यहां जब एनवाईसी, होम गार्ड, रहबरे खेल, रहबरे जंगलात या कोई भी विभाग के वीडीसी के लोग थे, वो यहां आते थे। Fire and emergency fire and emergency services के लोग थे।
ये तो सही है। एक, एक आप ही हैं नेता कि इतना कुछ वो बोलते हैं फिर भी आप उनके बीच में जाते हैं।
तो हम, क्योंकि मैं जनता का आदमी हूं, मैं जनता का दुख दर्द समझता हूं, जनता के दुख दर्द में हमेशा शामिल होता हूं।
तो फिर फिर लाइन आज रिपीट कर ही दो ना कि टोल प्लाजा पुट्टी उड़ गए।
इसीलिए सुनो ना, चलो गवर्नर मेरी, मेरी बात सुनो ना, इसलिए मैं हमेशा जनता के बीच में रहता हूं।
तो आज आज रिपीट कर दो ना कि टोल प्लाजा
मुझे मुझे एक, एक अगर National Highway Authority of India अगर मान जाती है, सपोज मैं कहता हूं, अगर जैसे मुझे विश्वास है, इतनी बड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब ने ये बात कही है, हम गए थे, हमने एलजी साहब के सामने ये सारी चीजें रखी कि आप बड़ी ब्राह्मणा से लेकर एक बार कठुआ तक जाओ, आप रास्ते की हालत, सड़क की हालत देखो, आम लोगों को परेशानी है।
नहीं मानी, नहीं मानी तो अगर नहीं मानी,
टोल तो लोग देते आए ना, और जब परेशानी है तो निर्णय ले लो। अब उन्होंने बात की है, उम्मीद है
अगर नहीं माने तो पुट्टी उड़ गए ना, जागे
तो फिर आपके साथ चलेंगे,
वो जाएंगे।
आपके साथ चलेंगे। Thank you.
चलो जी, बड़ा बड़ा शुक्रिया। रविंदर रैना जी हमारे साथ बात कर रहे थे, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष, और इनकी जो बातचीत हुई है उसके बारे में आज हमने चर्चा की। और भारतीय जनता पार्टी का भी ये कहना है कि हम पब्लिक के साथ हैं, खुद रविंदर रैना जी का, क्योंकि इनकी एक क्वालिटी बड़ी अच्छी है, इनको चाहे इनके दफ्तर के बाहर आके इनके खिलाफ नारेबाजी होती है, लेकिन ये एक वाहिद नेता हैं जो उनके बीच में चले जाते हैं। शायद बाकी लोग दरवाजे से साइड से निकल जाएं, लेकिन ये उनके बीच में जाते हैं और उनसे बात करते हैं। और इनका ये कहना है कि ये पब्लिक के साथ हैं इन दोनों इश्यूज़ पे, प्रीपेड मीटर्स और जो स्मार्ट मीटर्स की इस समय इशू चल रहा है, और दूसरा Sarore Toll Plaza. इनका कहना है कि ये परमानेंट यहाँ से हटना चाहिए, जो नितिन गडकरी जी ने ऑन रिकॉर्ड रिकॉर्ड कहा है। अब देखते हैं, कल सोमवार है, युवा राजपूत सभा का ऐलान है, बीजेपी भी ये कह रही है कि हम इसके एंटी हैं इस टोल प्लाजा के। देखते हैं कल क्या डिसीजन होता है। और मैं धन्यवाद करता हूं रविंदर रैना जी का, जिन्होंने अपना कीमती समय दिया और पब्लिक के लिए आज एक बार फिर से बोले। शायद यही कारण है कि इनका टेन्योर बढ़ता जाता है Jammu Kashmir में। राम राम, सनातन धर्म की जय।